नमस्कार, मेरा नाम राघव है और आप Molitics देख रहे हैं। 2024 की चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं, जिसकी आहट आपको दिल्ली के भीतर भी महसूस होगी। कल केजरीवाल की गिरफ्तारी की अफवाह उड़ी तो आज सुबह उनके घर के बाहर पुलिस की तैनाती बढ़ा दी गई और न्यूज़ रूम में ये अफवाह आम हो गई कि आज केजरीवाल की गिरफ्तारी हो सकती है। पूरा विपक्ष इस चीज़ को लेकर के सदमे में है क्योंकि India Gathbandhan के तीन बड़े चेहरे और तीनों टारगेट पर हैं, चाहे नीतीश कुमार हो, चाहे ममता बनर्जी हो, चाहे अरविंद केजरीवाल हो। दिल्ली के भीतर जहां BJP अभी तक जीत का परचम नहीं लहरा पाई है, उसकी वजह जो तीन प्रमुख लोग थे उनमें से दो जेल के भीतर हैं। अगर आप Sanjay singh की बात करें तो फिलहाल वो भी जेल के भीतर हैं, Manish sisodiya की बात करें तो वो भी जेल के भीतर हैं। ऐसे में अगर केजरीवाल की भी गिरफ्तारी हो जाती है तो दिल्ली में विपक्ष के भीतर एक वैक्यूम बनेगा और उस वैक्यूम का फायदा उठा करके भाजपा दिल्ली में एक अच्छा कमबैक कर सकती है। ये तमाम बातें हैं और इनके साथ ये सवाल भी उठते हैं कि इस पूरे प्रोसेस को पॉलिटिकल गलियारे में किस नज़र से देखा जा रहा है। हमारे साथ निवेदिता हैं और Molitics के न्यूज़ रूम में आज इसी पर चर्चा करेंगे, बात करेंगे। निवेदिता, कैसे देख रही हैं आप इस खबर पर काम कर रही हैं सुबह से, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखा, क्या लग रहा है कि केजरीवाल कहीं पर बैकफुट पे जाते हुए दिख रहे हैं या जो उनकी ईमानदारी की पॉलिटिक्स का पूरा तमगा है उस पर अगर एक बट्टा लगता है तो BJP को वोटेज थोड़ा ज़्यादा मिलेगा और आम आदमी पार्टी को थोड़ा सा कमजोरी मिल सकती है?
देखिए, जिस बात की आप आशंका जता रहे हैं, इसी बात का आरोप इस समय अरविंद केजरीवाल भारतीय जनता पार्टी के ऊपर लगा रहे हैं। आज की अगर आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनिए तो वो पूरे टाइम ये बोलते नजर आए हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी की गुंडागर्दी है कि ये जिस तरह से सीबीआई को, ED को इस्तेमाल कर रहे हैं विपक्ष के खिलाफ। क्योंकि विपक्ष में आप अभी देखिए तो अरविंद केजरीवाल के अलावा भी बाकी नेता हैं। आप हेमंत सोरेन का देखिए, इस समय उनको ED ने सात बार समन भेजा है, वो भी अपीयर नहीं हुए ED के सामने और ना ही अरविंद केजरीवाल हो रहे हैं, क्योंकि इनका ये कहना है कि ED का समन ही गैर कानूनी है। अरविंद केजरीवाल ने बमुश्किल चार मिनट का ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो लाइव किया, उसमें उन्होंने बहुत एक्सप्लेन नहीं किया कि गैर कानूनी कैसे है, लेकिन उनका यही कहना है कि हम सहयोग तब करेंगे जब कानूनी प्रक्रिया के तहत ढंग से हमें समन भेजा जाएगा। अब आप ये देखिए कि अरविंद केजरीवाल का जो पूरा करियर रहा है, अरविंद केजरीवाल या फिर आम आदमी पार्टी का जो पूरा करियर रहा है वो किस तरह का रहा है। अन्ना आंदोलन से लेकर के अब तक ये लोग हमेशा ईमानदारी के ही नाम पर अपनी पार्टी को आगे बढ़ाते हुए नजर आए हैं। उनका यही कहना रहा है कि जनता को ईमानदार पार्टी की ज़रूरत है और आम आदमी पार्टी एक चेहरा बनकर के उभरी ईमानदार राजनीति का। लेकिन इनके गले की फांस बन गया जब 2021 में ये शराब नीति इन्होंने लागू किया। शराब नीति के दौरान इन्होंने कहा कि इससे फायदा होगा, लेकिन दिल्ली के जो मुख्य सचिव थे 2021 में, उन्होंने एलजी को पत्र लिखा, शिकायत की कि शराब नीति जो आई है उससे फायदे की जगह लगभग 144 करोड़ का नुकसान हुआ है। तो आप ऐसे में समझ सकते हैं कि एलजी जो कि एलजी और दिल्ली के मुख्यमंत्री का आप जानते ही हमेशा चलता रहता है एक दूसरे के खिलाफ। तो ऐसे में फिर यही मामला 2022 में सीबीआई के पास पहुंचा, ED के पास पहुंचा और एक साल बाद ही इस नीति को अरविंद केजरीवाल को वापस लेना पड़ा था। तो ऐसे में अब अरविंद केजरीवाल के सामने ये चुनौती है ये साबित करना कि ये नीति खराब नहीं थी। दूसरी चुनौती है जो इनके साथी हैं जो जेल में हैं, उनकी भी ईमानदारी को साबित करना, क्योंकि अब जेल में हैं तो इनके पास बहुत ऑप्शंस तो है नहीं बताने के लिए। तो ऐसे में इस समय अरविंद केजरीवाल की कोशिश पूरी यही है कि लोकसभा चुनावों से पहले किसी भी तरह से ये कर पाए कि जनता के सामने इमेज बन पाए कि हाँ भारतीय जनता पार्टी की वजह से हो रहा है, ना कि कोई गड़बड़ियां हुई थी।
एक और सवाल ऐसे में निवेदिता बनता है कि जैसे 2024 के चुनाव से पहले BJP एक मैसेज लगातार दे रही है कि कितने भी बड़े घरों के लोग हों, कितने भी बड़े पॉलिटिशियन हों, अगर उन पर कोई करप्शन का चार्ज है तो सजा मिलेगी। जैसे राहुल गांधी को कोर्ट तक खींच के ले जाना, पी चिदम्बरम को कोर्ट तक खींच के ले जाना, तो अगर ऐसे में दिल्ली के मुख्यमंत्री को भी कोर्ट तक ले जाने में BJP सफल होती है तो क्या वो नैरेटिव जो बनाना चाहते हैं जिससे जो India Gathbandhan है और जो विपक्ष है वो कमजोर हो, वो बन जाएगा?
जी बिल्कुल, अरविंद केजरीवाल एक बहुत बड़ा हिस्सा है विपक्ष के और एक सबसे मजबूत पार्टी, सबसे तेजी से उभरने वाली पार्टी आम आदमी पार्टी। पूरा आप इतिहास देखें अगर राजनीतिक, तो जितनी तेजी से उभरे हैं, जितनी तेजी से अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री बने, वो एक कह सकते हैं कि वो शॉकिंग था। जिस तरह से पार्टी का विस्तार हुआ, फिर दो-दो राज्यों में सरकार भी बन गई, तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसकी वजह से अरविंद केजरीवाल एक बहुत बड़ा फैक्टर बनते हैं चुनाव में, लोकसभा चुनाव में खासतौर से। और यही कारण है कि ED का जो समन है उस पर अरविंद केजरीवाल नहीं जा रहे हैं। इसी को कारण बना के भारतीय जनता पार्टी बार बार ये कहती रही है, चाहे कोई भी प्रवक्ता गौरव भाटिया हो या फिर शहजाद पूनावाला हो, वो बार बार ये कहते रहे हैं कि अगर आप ईमानदार हैं, अगर आप निर्दोष हैं, तो फिर पूछताछ के लिए जा क्यों नहीं रहे हैं। तो इस पे भी आज जवाब देते हुए अरविंद केजरीवाल ने कहा कि सीबीआई ने मुझसे पूछताछ की थी। आप देखिए, सीबीआई ने जब पूछताछ की थी तो 9 घंटे पूछताछ हुई थी, लगभग छप्पन सवाल पूछे गए थे अरविंद केजरीवाल से। तो ऐसे में इस चीज को भी अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि आपने उस समय सवाल पूछा था, दो साल से आप ये जांच चला रहे थे, लेकिन लोकसभा चुनाव के जस्ट दो महीने पहले ही आप क्यों इसमें लगातार मुझे इतना समन जारी कर रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि लोग जो बार बार सवाल पूछ रहे हैं कि ED का समन, क्या इसमें कोई पावर नहीं है कि अरविंद केजरीवाल जाने से मना कर दे रहे हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया कि हेमंत सोरेन ने सात बार जाने से मना कर दिया है, सात समन को उन्होंने इग्नोर कर दिया। दरअसल इसमें फैक्टर ये होता है कि ED के पास ये पावर है कि वो तीन बार समन भेजने के बाद अगर कोई अपीयर नहीं होता है तो गिरफ्तार कर सकती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अनुसार मामला ये भी फंस जाता है कि ED के पास ठोस सबूत होने चाहिए और अरविंद केजरीवाल इसी चीज को बहाना बना करके नहीं पहुंच रहे हैं। अरविंद केजरीवाल ने एक बार कहा मैं विपश्यना के लिए जा रहा हूं, इसलिए मैं नहीं अपीयर हो सकता। अब जाकर के उन्होंने दूसरी बार कहा कि देखो भाई, मेरा तो चुनाव का मैं जो है रैलियां वैलियां करनी है, राज्यसभा चुनाव है, इसलिए मैं नहीं अपीयर हो पाऊंगा। लेकिन अब जाकर के जब तीसरी बार समन आया, जितने सवाल उठ रहे थे, क्योंकि जनता के भी मन में आ रहा था कि अगर आप निर्दोष हैं तो आप जा क्यों नहीं रहे, जवाब ही तो देने हैं। और वैसे भी चार्जशीट में मुख्य रूप से अरविंद केजरीवाल का नाम है नहीं, उनसे बस PMLA prevention of money laundering act के तहत पूछताछ होनी है, क्योंकि शराब मामला जो है, शराब नीति जो है, उसमें भले ही Manish sisodiya अंदर गए, Sanjay singh अंदर गए, लेकिन जो मीटिंग्स थी ये सारी चीज़ें अरविंद केजरीवाल के घर पे ही हुई मुख्यमंत्री होने के नाते। और यही कारण है कि अरविंद केजरीवाल से पूछताछ करना ED को ज़रूरी लग रहा है। लेकिन टाइमिंग जो है, टाइमिंग पे सवाल ना केवल अरविंद केजरीवाल, ना केवल आम आदमी पार्टी, बल्कि पूरा विपक्ष उठाता रहा है कि चुनाव से पहले ही ऐसा क्यों होता है। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आज अरविंद केजरीवाल ने यही कहा कि देखिए, जो लोग अपनी पार्टी छोड़ करके ED के डर से BJP में शामिल हो जाते हैं, उनके खिलाफ जो आरोप होते हैं वो हटा दिए जाते हैं, उनके खिलाफ जांचें बंद हो जाती हैं। और यही कारण है कि ये हमारे ऊपर इतना प्रेशर बना रहे हैं ताकि आम आदमी पार्टी इनसे जाकर के मिल जाए। यानी कि पूरे के पूरे मामले को अब आप समझ लीजिए कि ईमानदारी का चेहरा बनने वाले अरविंद केजरीवाल के ईमानदारी के मुद्दे को कैच कर लिया है भारतीय जनता पार्टी ने कि ये बेईमान है इसलिए नहीं जा रहे हैं। और दूसरी तरफ अरविंद केजरीवाल हैं जिनका इसमें पूरा फोकस ये है कि इमेज बचानी है, उनका पूरा फोकस ये है कि जो नैरेटिव अब जनता के बीच में बनने लगा है कि जा क्यों नहीं रहे हैं, क्या बेईमान है क्या ये, क्या इन्होंने घोटाला किया है, उस नैरेटिव को इन्हें शांत भी करना है, जनता को समझाना भी है।
कहीं ना कहीं ये बात तो साफ तौर पर पूरा विपक्ष भी कहता आ रहा है कि ED की कार्यवाही इस पूरे मसले पर बहुत शक के दायरे में रही है। पिछले पाँच से छः साल में जो पूरा विपक्ष है उसका कहना है कि जो भाजपा सरकार है वो जो सरकारी तंत्र है उनका इस्तेमाल विपक्ष को दबाने के लिए कर रही है। इसके साथ साथ एक और बड़ी बारीक बात दिखाई देती है, Manish sisodiya ने भी कई बार इस बात का जिक्र किया है कि मुझसे आम आदमी पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल होने के प्रस्ताव बार बार दिए गए, मैंने उन्हें अनसुना किया। सवाल ये बन रहा है कि विपक्ष में जो तीन बड़े चेहरे हैं, चार बड़े चेहरे हैं, अगर उनकी पॉलिटिकल साख को आरोपों के जरिए और मेन स्ट्रीम मीडिया के जरिए आप डैमेज करने में कामयाब होते हैं तो 24 का चुनाव भाजपा के लिए क्लीन स्वीप जैसा हो जाएगा, क्योंकि एक तरफ राम मंदिर का निर्माण तेजी से चल रहा है, उस मुद्दे के खिलाफ विपक्ष के तमाम तरह के बयान उनको ही कटघरे में ला करके खड़ा कर दे रहे हैं। ऐसे में आम आदमी पार्टी जिसे शराब नीति कह रही है, भाजपा उसे शराब घोटाला कह रही है। अभी ना नीति साबित हुई है और ना घोटाला, लेकिन ये बहस तो तेज हो गई है कि अरविंद केजरीवाल की ईमानदारी पर क्वेश्चन मार्क लगने लगा है। न्यूज़ रूम में हमारे साथ कुछ और साथी भी हैं, हेमंत से बात करेंगे। हेमंत, कैसे देख रहे हैं इस पूरे तरीके को, जिस तरह से भाजपा अभी केजरीवाल पर आरोप लगा रही है कि घोटाला हुआ है, बेईमान है, उनकी ईमानदारी वाली साख पर सवाल उठ रहा है, और 2024 में जो एक गठबंधन बनने की गुंजाइश बन रही है कि कई ईमानदार चेहरे एक साथ आएंगे, उनमें से अगर कुछ चेहरे कम हो जाते हैं तो क्या वेटेज BJP का बढ़ेगा?
देखिए, ये पूरा पैटर्न एक समझने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाने की ज़रूरत है।
जब ये सरकार सत्ता पक्ष में आई थी उसके बाद से ही आप देखेंगे कि सिर्फ एक ऐसे नेता थे लालू प्रसाद यादव जो सत्ता के विरोध में बातें कर रहे थे, सवाल उठा रहे थे। तो हुआ आपने जो देखा वो आप हम सबने देखा जो हुआ कि उनको जेल के पीछे डाल दिया गया। उसके बाद आप देखेंगे कि मायावती जी बहुत सालों के लिए कहीं ना कहीं गायब सी रहीं, उसकी भी एक बड़ी वजह यही रही। तो इस तरह से नेताओं को ED, नेताओं के पीछे ED और सीबीआई की जांच को लगा देना, और अभी आप देखेंगे कि हेमंत सोरेन के साथ भी ये हो रहा है, भूपेश बघेल के साथ उनका नाम भी किसी महादेव के एप्लीकेशन केस में आया था। तो ED का इस्तेमाल किया जा रहा है विपक्ष को कमज़ोर करने के लिए। और आम आदमी पार्टी जो सफलताओं की सीढ़ियाँ इतनी जल्दी जल्दी चढ़ रही है, जो पंजाब में भी सरकार बना बना के बैठी हुई है, निसंदेह ही अगर उनकी छवि को ख़राब करने में कामयाब होती है सत्ता, तो उसका पूरा पूरा प्रभाव India Gathbandhan पर आप देखेंगे। और जो Manish sisodiya जी हैं, उन्होंने जो शिक्षा के क्षेत्र में काम किया है, उनके पास काम था, तो जिन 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 सरकारों के पास काम है दिखाने के लिए, जनता के बीच में जाने के लिए, उनको धूमिल करने की कोशिश की जा रही है। अखिलेश यादव के साथ भी वही हुआ यूपी में, उनके पास काम था, वो जनता के बीच में काम को लेकर जा रहे थे, लेकिन जनता ने उनको अस्वीकार कर दिया क्योंकि मुद्दे कुछ और ही थे। चुनाव के मुद्दे भी बदल रहे हैं, मंदिर, मस्जिद, हिंदू मुस्लिम, ये सब हो रहा है। तो इस बीच में अगर केजरीवाल को जेल जाना पड़ गया मान लीजिए, तो इसका बहुत बड़ा प्रभाव इंडिया पर पड़ सकता है, क्योंकि पंजाब और दिल्ली ये दो ऐसे राज्य हैं जहां पर आम आदमी पार्टी की अच्छी खासी पहुंच भी है। तो देखना होगा आगे कोर्ट का क्या फैसला आता है और ये जांच कहाँ तक पहुंचती है।
बहुत ज़रूरी बात है, ये अक्सर कहा गया है कि राजनीति में समीकरण बनाए नहीं जाते हैं, वो संभावनाओं के आधार पर बन जाते हैं। ऐसे में केजरीवाल की अगर गिरफ्तारी होती है तो दिल्ली का वो किला जो अभी तक अभेद था, भाजपा उस किले को जीत सकती है, क्योंकि दिल्ली में पॉलिटिकल वैक्यूम बनेगा। इसके साथ ही जो गठबंधन बन रहा है विपक्ष का, उसमें एक मजबूत चेहरा कम होने से कहीं ना कहीं फायदा नीतीश कुमार और ममता बनर्जी की तरफ भी मुड़ सकता है। तो इससे नुकसान और फायदा सिर्फ भाजपा को ही जरूरी नहीं है, नुकसान और फायदे का खेमा गठबंधन की तरफ भी घूम सकता है। लेकिन फिलहाल अगर केजरीवाल की गिरफ्तारी होती है तो ये मामला मोदी वर्सेस केजरीवाल बनेगा और इससे केजरीवाल की जो छवि अभी दो स्टेट तक ही सीमित थी, वो एक नेशनल लीडर बन के भी उभर सकते हैं। आगे की बाकी अपडेट्स के लिए आप Molitics के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि गिरफ्तारी के बाद की और जानकारियां आपको लगातार मिलती रहें। धन्यवाद।